नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आपका Drishti Teaching Exams में। आज हम लोग बात करेंगे DSSSB की PGT की जो भर्तियां आई हैं उनको लेकर, यानी कि दिल्ली अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड ने जो अपना एक विज्ञापन जारी किया है, जिसमें अभी उन्होंने Post Graduate Teacher के लिए भर्तियां निकाली हैं, उनके बारे में बात करेंगे। कुछ देरी है, एक दिन या दो दिन की देरी है इस पूरे अधिकृत विज्ञापन के आने के बाद इस सामान्य जानकारी वाली कक्षा को बनाने में कुछ देरी है। उस देरी होने का कारण ये था क्योंकि पहले ये नोटिफिकेशन पूर्ण रूप से नहीं आया था, पहले केवल ये पता चला था कि हाँ DSSSB PGT के लिए विज्ञापन जारी करेगा और कितनी भर्तियां हैं और कब से फॉर्म शुरू होंगे, कब तक फॉर्म भरे जाएंगे, वो सारी जानकारी दी हुई थी। हम इंतज़ार कर रहे थे क्योंकि मुझे ऐसा अनुमान था कि कुछ आयु सीमा को लेकर कोई परिवर्तन हो सकता है, शायद हो सकता था, ऐसी उम्मीदें थी। तो इंतज़ार कर रहे थे हम लोग कि जब तक अधिकृत एक विज्ञापन या आप कह सकते हैं फुल नोटिफिकेशन ना जारी हो जाए, जब तक सारी चीज़ें प्रमाणिक रूप से हमारे सामने ना आ जाएं, ये जानकारी देना जल्दबाजी होता, इसलिए थोड़ी सी देरी है। लेकिन उस देरी के बदले में ये अवश्य है कि जो जानकारी यहाँ है वो प्रमाणिक है, तो नोटिफिकेशन यहाँ हमारे पास उपलब्ध है। देखिए, अभी हमारे सामने PGT के लिए जानकारी दी गई है, PGT के लिए फुल नोटिफिकेशन हमारे सामने आ गया। तो हमारा क्या कार्य हो जाता है कि हम ये समझें कि इस परीक्षा का पैटर्न क्या है, इसमें कितने पार्ट हैं, कितने अंक हैं, नेगेटिव मार्किंग है या नहीं है, क्या आयु सीमा है, आयु सीमा में छूट कितनी है और इसका पाठ्यक्रम क्या है, ये हमें जान लेना चाहिए। आपके जो फॉर्म भरे जाएंगे वो 9 जनवरी से शुरू होंगे और 7 फरवरी तक भरे जाएंगे, रात्रि ग्यारह उनसठ तक। बातें समझ आ गई। अब इस पूरे नोटिफिकेशन को आप उसकी साइट से भी देखकर पढ़ सकते हैं। जितनी रिक्तियां हैं, किसके लिए कितनी रिक्तियां हैं, वो सारे बिंदु वहां आपको मिल जाएंगे। बातें स्पष्ट हो गई। क्या क्वालिफिकेशन मांगी गई है, क्या डिजायर्ड में है, क्या एसेंशियल है, वो सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। हम कुछ सामान्य बातें कर लेते हैं जो हमारे लिए जानना आवश्यक है इस परीक्षा में बैठने से पहले, इस परीक्षा का फॉर्म भरने से पहले। जैसे एक हमको ये समझना चाहिए कि जब हम DSSSB PGT के बारे में बात करते हैं, PGT Post Graduate Teacher, इसके अब जो DSSSB है इसमें टीचिंग नॉन टीचिंग दोनों तरह की भर्तियां आती हैं। जैसे टीचिंग में आ जाएगा आपका पीआरटी के लिए, टीजीटी के लिए और PGT के लिए। जो नॉन टीचिंग स्टाफ की समय समय पर इसमें भर्तियां आती हैं, जिसमें जूनियर इंजीनियर है, एलडीसी है, या हम कहें अपर डिवीजन क्लर्क है, या असिस्टेंट इंजीनियर होता है, वो सारी भर्तियां नॉन टीचिंग स्टाफ की भी आती हैं।
जो PGT का पाठ्यक्रम है, आपका जो ये पेपर है, जो प्रश्न पत्र होगा, वो मुख्यतः दो भागों में होगा। प्रश्न पत्र आपका मुख्यतः दो भागों में होगा। आप ये भी कह सकते हैं कि पार्ट वन और पार्ट टू। पार्ट वन और पार्ट टू में जो पार्ट वन है, यदि आपने पीआरटी का पाठ्यक्रम देखा होगा, टीजीटी का पाठ्यक्रम देखा होगा, तो पाठ्यक्रम PGT के लिए भी वही सेम है, वही प्रश्न है, वही खंड है, उतना ही समय उनके लिए है, नकारात्मक अंकन भी वही है। यानी कि जो ये पार्ट वन होता है ये आपका पीआरटी के लिए, टीजीटी के लिए और PGT के लिए भी सेम वही है। जो 20-20 प्रश्न है, 5 खंड हैं, कुल 100 प्रश्न है, ठीक ये वही है। बदलाव किस में आता है? पीआरटी के अनुसार आपका जो दूसरा पार्ट होता है उस पार्ट में बदलाव आता है, टीजीटी के अनुसार, PGT के अनुसार इसमें बदलाव आता है। बातें समझ पाए? तो एक तो हमने ये जान लिया कि भाई हमारा PGT का जो प्रश्न पत्र होगा वो मुख्यतः दो भागों में विभाजित होगा, पार्ट वन और पार्ट टू। जो आपका पार्ट वन है, पार्ट वन जो है उसमें कुल आपके सामने 100 प्रश्न होंगे। कुल प्रश्न कितने होंगे? 100 प्रश्न होंगे आपके सामने, और इन 100 प्रश्नों के लिए आपके सामने 100 अंक होंगे और आपके पास एक घंटे का समय रहेगा। एक घंटे का समय आपके पास में रहेगा। बातें समझ पाए? जैसे आप पीआरटी में देखेंगे वहां कुल दो घंटे हैं, टीजीटी में देखेंगे कुल दो घंटे हैं, यहां आ जाएंगे PGT में यहाँ तीन घंटे हो जाते हैं, क्योंकि आपके विषय के लिए अलग से आपको दो घंटे का समय मिलता है। बिंदु स्पष्ट हुआ? तो अभी हमने केवल पार्ट वन की बात की है। कितने प्रश्न हैं? सौ प्रश्न हैं आपके सामने। कितने अंक निर्धारित हैं? सौ अंक निर्धारित हैं। इसका अर्थ क्या हुआ? एक प्रश्न के लिए एक अंक निर्धारित है। कितना समय आपको दिया गया है? साठ मिनट आपको दिए गए हैं। साठ मिनट का समय आपको दिया गया है। ये पार्ट वन की बात हो गई। जो आपका पार्ट टू है, पार्ट टू आपका विषय, आपका सब्जेक्ट, आप जिस सब्जेक्ट से आपका पोस्ट ग्रेजुएशन होगा उस सब्जेक्ट को लेकर, तो उस सब्जेक्ट से आपके सामने 200 प्रश्न पूछे जाएंगे। 200 प्रश्न पूछे जाएंगे। इन 200 प्रश्नों के लिए 200 अंक निर्धारित होंगे और इसके लिए आपको दो घंटे का समय दिया जाएगा। कितना समय दिया जाएगा? दो घंटे का समय दिया जाएगा। अर्थात आपकी परीक्षा में कुल समय आपको कितना मिला?
कुल समय कितना हुआ? आप कह सकते हैं तीन घंटे। कुल प्रश्न आपके सामने कितने आए? आप कहेंगे तीन सौ प्रश्न हमारे सामने आए। कुल अंक कितने निर्धारित हैं? आप कहेंगे तीन सौ अंक निर्धारित हैं। तीन सौ अंक, यहां तक की बात समझ में आई होगी। कुल प्रश्न कितने हो गए? तीन सौ प्रश्न। कुल समय कितना हो गया? तीन घंटे का हो गया। अब दूसरा बिंदु यहां आता है कि इसमें नकारात्मक अंकन, तो आप यदि पीआरटी की बात करें, टीजीटी की बात करें, पीजीटी की बात करें, आपको तीनों में नकारात्मक अंकन देखने को मिलता है, जिसको हम कहते हैं नेगेटिव मार्किंग। नेगेटिव मार्किंग कितनी है सभी स्तरों में, चाहे पीआरटी की बात हो, चाहे टीजीटी की बात हो या पीजीटी की बात हो, वन फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग है, अर्थात दशमलव दो पांच प्रतिशत की नेगेटिव मार्किंग है। यदि आपको एक प्रश्न को सही करने के बदले में एक अंक मिलता है, तो आप यदि एक प्रश्न गलत कर देते हैं तो आपके सही प्रश्न के बदले में जो आपको अंक मिला है उसमें से पॉइंट टू फाइव अंक जो होंगे वो काट लिए जाएंगे। यानी कि यदि आप चार प्रश्न गलत कर देते हैं तो आपका एक अंक जो आपको सही जवाब देने के बदले मिला है वो काट लिया जाएगा। बातें समझ आ गई होगी यहां तक की। तो आपके सामने तीन घंटे का समय रहेगा, तीन सौ अंक हैं आपके सामने, नेगेटिव मार्किंग इसमें है पॉइंट टू फाइव की, आप कह लीजिए वन फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग है। कुल प्रश्न तीन सौ, कुल समय आपको तीन घंटे का इसमें मिलता है। बात आसानी से समझ आ गई यहां तक की। एक बिंदु यहां है कि भाई सीटेट चाहिए, बीएड चाहिए, कौन सी चीज है। जैसे आप पीआरटी में देखेंगे तो सीसेट की बात, सीटेट की बात आ जाएगी, आप टीजीटी में देखेंगे सीटेट की बात लागू हो जाएगी, लेकिन जब पीजीटी की बात आएगी तो पीजीटी में आपको सीटेट जरूरी नहीं है, जरूरी नहीं है। हाँ, आपके पास बीएड होना चाहिए, बीएड होना चाहिए। और इसमें भी आपके पास एक सुविधा और है कि यदि आपने throughout graduation post graduation है, आपके साठ प्रतिशत या उससे अधिक अंक हैं, तो आपको तीन वर्ष का समय दिया जाता है कि आप तीन वर्ष में फिर बीएड कर लीजिएगा। बात समझ आ गई होगी कि बीएड आपको चाहिए, लेकिन इसके लिए यह हो कि यदि आपकी ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन में साठ प्रतिशत से कम अंक हैं तब आप इस फॉर्म को तब भर पाएंगे, आपके पास बीएड होना चाहिए। यदि आपके पास में बीएड नहीं है और आप थ्रू आउट फर्स्ट डिवीजन से पास होते आए हैं तब आपको इस परीक्षा में बैठने की अनुमति मिल जाएगी, लेकिन आपको तीन वर्ष के अंदर बीएड करना होगा। तीन वर्ष के अंदर आपको बीएड करना होगा, ये जरूरी होगा। आपको समय कितना दिया जाएगा? तीन वर्ष का समय दिया जाएगा।
बीएड करने के लिए। बातें समझ आ गई। आयु को लेकर बात कर लेते हैं। इसमें बदलाव की उम्मीद थी, लेकिन वही है जो पहले था, 36 वर्ष है। आयु सीमा में जो छूट है उसको लेकर भी समझ लीजिए। छूट के संदर्भ में तो हमने बात कर ली कि सामान्य वर्ग के लिए क्या है, 36 वर्ष आपकी आयु अधिकतम हो सकती है। ये जनरल के लिए। यदि हम ओबीसी के लिए बात करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, इसमें 3 साल की छूट मिल जाएगी, 3 वर्ष की छूट मिल जाएगी। एससी एसटी के लिए बात करेंगे तो इनको 5 साल की छूट मिल जाएगी, 5 वर्ष की छूट मिल जाएगी। यदि पीडब्ल्यूडी है तो उसको छूट मिल जाएगी 10 वर्ष की, या हम कहें 10 साल की। बात समझ आ गई। अब इसी में मान लीजिए पीडब्ल्यूबी है हम कहें, और इसी के साथ में एससी या एसटी है, तो उनको जोड़ दीजिए दोनों को, यानी कि ऐसा है तो आपकी छूट कितनी हो जाएगी, 15 साल हो जाएगी। यदि हम कहें पीडब्ल्यूडी है और ओबीसी से आता है कोई कैंडिडेट तो उसकी छूट कितनी हो जाएगी, कुल 13 साल की हो जाएगी। ये आयु सीमा में छूट को लेकर बात हो गई। जो जनरल कैटेगरी है उनके लिए क्या है, 36 वर्ष है, उसमें कोई छूट नहीं है, उसमें कोई छूट नहीं है। तो ये आयु सीमा को लेकर ये ध्यान रखिएगा। बिंदु स्पष्ट हुआ। अब पाठ्यक्रम को लेकर बात कर लेते हैं दोनों के। तो पार्ट वन के पाठ्यक्रम को लेकर हम बात करें पहले, ये पीआरटी में यही पाठ्यक्रम रहता है, टीजीटी का भी यही पाठ्यक्रम है, पीजीटी का भी यही पाठ्यक्रम है। सामान्यतः प्रश्नों की प्रकृति में अंतर देखा जाता है। जैसे आप पीआरटी से पीजीटी की तरफ आएंगे तो प्रश्नों की जो प्रकृति है वो जटिल होते जाती है। पीआरटी से टीजीटी में जटिल होंगे, टीजीटी से पीजीटी में और जटिल होंगे, है ना। तो प्रश्नों की प्रकृति में बदलाव आता है। तो आपके सामने ये जो पार्ट वन है, उस पार्ट वन में एक तो सामान्य जागरूकता, सामान्य जागरूकता, सामान्य जागरूकता के 20 प्रश्न आपके सामने आते हैं। सामान्य जागरूकता का अर्थ ये होता है जनरल अवेयरनेस का कि आपको सामान्य जानकारी हो, जनरल नॉलेज हो, और वो सारी चीजें आपने जो करंट अफेयर है उसके साथ में अपडेट कर रखी हो। यानी कि आप अपने आसपास जो राष्ट्रीय स्तर पर, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो घटनाएं हो रही हैं उनको लेकर आपको जानकारी होनी चाहिए, आप अवेयर होने चाहिए, उसको कह देते हैं सामान्य जागरूकता। तो 20 प्रश्न आपसे सामान्य जागरूकता के पूछे जाते हैं। बात समझ आ गई होगी। उसके बाद में आप कह लीजिए कि रीजनिंग, रीजनिंग के 20 प्रश्न आपके सामने आते हैं। आप गणित की बात कर लीजिए, 20 प्रश्न आपके सामने रहते हैं, दोनों भाषा हिंदी और अंग्रेजी।
हिंदी भाषा से 20 प्रश्न आपके सामने आते हैं और अंग्रेजी भाषा से 20 प्रश्न रहते हैं। सामान्य जानकारी होनी चाहिए भाषा के बारे में, 20 प्रश्न है। तो आपका जो पार्ट वन है वो पांच खंड हो गए, उसमें एक सामान्य जागरूकता 20 प्रश्न है, रीजनिंग 20 प्रश्न, गणित 20 प्रश्न, हिंदी भाषा 20 प्रश्न और इंग्लिश भाषा 20 प्रश्न हो गए। यानी कि आप देखेंगे कुल पांच खंडों में विभाजित होकर आपके सामने कितने हैं, 100 प्रश्न हैं। आपके सामने 100 प्रश्न हैं। जो आपका पार्ट टू है, आपके विषय से संबंधित जो भी आपका विषय रहा होगा उस विषय से संबंधित आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे। उसी विषय से संबंधित उस विषय के शिक्षण शास्त्र को लेकर आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे, शिक्षा शास्त्र को लेकर आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे। उनकी संख्या कम रहती है, अधिक संख्या में आपके जो विषय है उस कोर सब्जेक्ट के ही प्रश्न रहते हैं। लेकिन फिर भी कुछ प्रश्न ऐसे रहते हैं कि जो भी आपका विषय है उस विषय के शिक्षण में आने वाली जो चुनौतियां हैं उसको लेकर आपसे कुछ प्रश्न बनते हैं। ठीक है, चलिए तो अब इसी को पार्ट वन को ही थोड़ा विस्तार से जान लेते हैं कि पार्ट वन में जैसे हम पाठ्यक्रम की बात करें विस्तार से कि आपको कौन-कौन से बिंदु ऐसे हैं जो पढ़ने हैं जिन पर आपको विशेष ध्यान देना है। जैसे सबसे पहले हम बात करें सामान्य जागरूकता की ही, सामान्य जागरूकता जनरल अवेयरनेस को लेकर आपसे प्रश्न जो बनेंगे तो आपको एक बिंदु तो ध्यान यही रखना है कि आपको करंट अफेयर पढ़ना है। ठीक है, करंट अफेयर पढ़ना है। अब इस करंट अफेयर में क्या होगा कि जो अभी वर्तमान की चीजें चल रही हैं, कुछ समय पहले तक जब तक आपकी परीक्षा होती है उससे एक महीने पहले तक का जो घटनाक्रम है, राष्ट्रीय स्तर का भी, अंतर्राष्ट्रीय स्तर का भी, खेल कूद के संदर्भ में भी, जो तकनीकें हैं, नई तकनीकों का आविष्कार है उसके संदर्भ में भी, वैज्ञानिक घटनाक्रमों के बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। बात समझ आ गई? तो करंट अफेयर ध्यान रख लेंगे। दूसरा, आपको इसमें इतिहास से संबंधित इतिहास और इसी इतिहास के साथ में आप जोड़ लेंगे आर्ट एंड कल्चर, कला और संस्कृति, कला और संस्कृति। फिर आपको पढ़ना है भूगोल, भूगोल। फिर आपको पढ़ना है भारतीय राज व्यवस्था, राज व्यवस्था और संविधान। सामान्य जानकारी आपको होनी चाहिए। फिर हम कहें अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्र, मतलब वही बिंदु होते हैं जो आपको जीके में पढ़ने होते हैं। बस जब जनरल अवेयरनेस की बात आ जाएगी तो उसके साथ में आपको करंट अफेयर्स जोड़ देना होता है। यहाँ तक की बातें समझ आ रही होंगी। फिर मैं इसमें अलग से कुछ बातें ऐड कर दूं अगर, तो आपको खेल के बारे में, मतलब करंट की चीजें हैं वो तो है ही है, लेकिन उसके अलावा भी मैं आपके कहूं कि जो मुख्य वैज्ञानिक अनुसंधान है, मुख्य वैज्ञानिक अनुसंधान है, शोध है, जो नई खोज हुई है उनके बारे में, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर के जो घटनाक्रम है, जो इसके अलावा जो अंतर्राष्ट्रीय राष्ट्रीय संगठन है, जो राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं हैं, उनके बारे में आपको ध्यान रखना है। संस्थाएं, इनके अधिक संभावनाएं होती हैं कि एक सूची एक को सूची दो से मिलाइए, ऐसा एक प्रश्न बनता है और उसमें आपसे मुख्यालय पूछे जाते हैं कि आपको एक तरफ संगठन का नाम दिया गया है एक सूची में और दूसरी सूची में, दूसरी तालिका में आपको उनके मुख्यालय दिए गए हैं। आपको संगठन का सही मुख्यालय करना है तो कूट आपको मिलेगा, उसके अनुसार आपको सही विकल्प का चयन करना होता है। ठीक है, जब आप करंट अफेयर पढ़ेंगे तो उसमें राष्ट्रीय स्तर की, अंतर्राष्ट्रीय स्तर के घटनाक्रमों पर विशेष ध्यान देंगे। जो वैज्ञानिक अनुसंधान है, जो वैज्ञानिक खोज है, शोध है, उन पर आपको विशेष ध्यान देना है। खेल से संबंधित, अब चाहे वो कोई सा भी हो, मतलब ऐसा विशेष नहीं कि क्रिकेट के बारे में, क्रिकेट हो, हम उसमें कहीं टेनिस हो जाए, हॉकी हो जाए, कबड्डी हो जाए, वॉलीबॉल हो जाए, उन सभी के बारे में विशेष रूप से। ठीक है, तो ये जो फ्रेंच ओपन होता है, विंबलडन होता है, ये जितने कप हैं, जितनी ये प्रतियोगिता हैं, इनके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। परीक्षा में होता यह है सामान्यतः कि परीक्षक को भी ये जानकारी है कि हमें क्रिकेट के बारे में सामान्यतः बाकी खेलों की तुलना में अधिक जानकारी होती है, तो इसलिए क्रिकेट से प्रश्न ना पूछ के वो ऐसे प्रश्न पूछना कि आपसे विंबलडन से प्रश्न पूछ लिया, आपसे फ्रेंच ओपन से प्रश्न पूछ लिया, तो आपको ऐसे खेल जो है उन खेल पर ध्यान देना होगा। खेल के बारे में आपको सामान्य जानकारी भी होनी चाहिए। जो कोई खेल है, खेल विशेष के संदर्भ में उसमें कितने खिलाड़ी हो सकते हैं, वो जानकारी आपको होनी चाहिए। फिर उसको करंट अफेयर के साथ में जोड़ लेना है, जो कोई हालिया प्रतियोगिता हुई है उसमें कौन विजेता रहा है, कौन उप विजेता रहा है, ये आपको ध्यान रखना होगा। बातें समझ आ गई होंगी। तो सामान्य जागरूकता में इतने बिंदु ऐसे हैं जो आपको ध्यान रखने हैं। यदि हम बात कर लें रीजनिंग को लेकर, रीजनिंग को लेकर तो जैसे इसमें आपको नॉन वर्बल या एक आप रीजनिंग एबिलिटी, हम कहें क्लासिफिकेशन coding decoding, coding decoding आपसे पजल वाले प्रश्न बनेंगे, आपसे सीरीज रैंकिंग, सीरीज को लेकर, रैंकिंग को लेकर, प्रॉब्लम सॉल्विंग को लेकर, ब्लड रिलेशन को लेकर, जो अभी तक आप बाकी परीक्षाओं के लिए भी जो सामान्य रीजनिंग का जो पाठ्यक्रम देखते हैं, जितने बिंदु आपको सामान्य रीजनिंग में पढ़ने होते हैं, वही सारे बिंदु यहाँ भी शामिल हैं। ऐसे ही यदि हम गणित की बात करेंगे, मैथ की बात करेंगे, तो वहां भी आपको इसी प्रकार की जो सामान्य जानकारी, जैसे सरलीकरण है, सरलीकरण है, दशमलव के, भिन्न के प्रश्न हैं, आप LCM, HCF, lowest common factor, highest common factor, अनुपात, समानुपात, समानुपात, प्रतिशत के प्रश्न, छूट के प्रश्न, औसत, लाभ हानि, ब्याज के, और ब्याज में विशेष रूप से आपको करना है हल चक्रवृद्धि ब्याज, यानी कि जो आपसे प्रश्न पूछने की अधिक संभावनाएं हैं वो सिंपल इंटरेस्ट की नहीं है, कंपाउंड इंटरेस्ट से प्रश्न बनने की अधिक संभावनाएं होती हैं। तो चक्रवृद्धि ब्याज की बात हो गई। क्षेत्रमिति, क्षेत्रमिति के प्रश्नों को आपको हल करना है। तालिका वाले प्रश्न हो, ग्राफ वाले प्रश्न हो, उनका अभ्यास आपको कर लेना है। ठीक है, तो गणित में जो सामान्य कैलकुलेशन जिनसे आपको आती है, जिसे इसमें नंबर सिस्टम भी आ जाएगा आपका, सरलीकरण हो गया, एलसीएम एचसीएफ हो गया, दशमलव के प्रश्नों का अभ्यास आपने किया हो, भिन्न के प्रश्नों को हल करने का अभ्यास आपने किया हो, औसत है, प्रतिशत है, लाभ हानि है, डिस्काउंट के, छूट के प्रश्न हैं, ब्याज वाले प्रश्न हैं, क्षेत्रमिति के प्रश्न हैं, या ग्राफ वाले प्रश्न हैं, तालिका वाले प्रश्न हैं, ऐसे प्रश्नों का आपको खूब अभ्यास कर लेना है। तो गणित का पाठ्यक्रम आपका ये रहेगा। लैंग्वेज में यदि हम हिंदी भाषा में बात करें, हिंदी भाषा का पाठ्यक्रम, तो आपको सामान्य हिंदी की जानकारी, संधि समास के बारे में, संधि समास, आपको उपसर्ग प्रत्यय, उपसर्ग और प्रत्यय के बारे में, आपने रस के बारे में अधिगम किया हो, पढ़ा हो, आपने छंद के बारे में पढ़ाई की हो, आपने अलंकार के बारे में पढ़ाई की हो, ठीक है, आपको मुहावरे, लोकोक्तियां पता हो, आपने गद्यांश का अभ्यास किया हो, मुहावरे, लोकोक्तियां, आपको अनेकार्थी शब्द, अनेकार्थी शब्द के बारे में आपने जो लोकोक्तियां हैं या पर्यायवाची हैं, पर्यायवाची हो, विलोम शब्द हो, विलोम शब्द आपको ध्यान रखना है, व्याकरण, व्याकरण। ठीक यही भाषा में आपको अंग्रेजी भाषा में भी यही पाठ्यक्रम दिखाई देगा कि वोकेबलरी के स्तर पर आपको सिनोनियम के बारे में, एंटोनियम के बारे में, फ्रेजेस के बारे में, आपको ईडियम फ्रेज हो गया, one word substitution, comprehension, error correction, rearrangement और बेसिक ग्रामर, ये जानकारी आपको होनी चाहिए। बिंदु स्पष्ट हो गया यहाँ तक का। तो सामान्य जागरूकता, ये जो पांच जो पार्ट वन है, उस पार्ट वन में पांच खंडों में विभाजित होकर आपके सामने सौ प्रश्न आएंगे। हर खंड से बीस प्रश्न आपके सामने रहेंगे। जो आपका पार्ट टू है जिससे दो सौ प्रश्न आएंगे, वो आपके विषय से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। जो भी विषय आपका पोस्ट ग्रेजुएशन में रहा होगा उस विषय को ही लेकर आप फॉर्म भरेंगे और उसी विषय से आपके प्रश्न पूछे जाएंगे। उसी विषय से संबंधित दो सौ प्रश्न रहेंगे। उन दो सौ प्रश्नों को हल करने के लिए आपको दो घंटे का समय मिलता है। नकारात्मक अंकन ध्यान रखना है, वन फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग है। कुल प्रश्न आपके सामने तीन सौ होंगे, तीन घंटे का समय आपको मिलेगा। आयु छूट को लेकर हमने बात कर ली कि जनरल कैटेगरी के लिए छत्तीस वर्ष आयु है, फिर बाकियों के लिए जो छूट है उसकी बात हमने की, जैसे ओबीसी की तीन साल हो गई, एससी एसटी की पांच साल हो गई, ये सारी चीजें हैं। ठीक है, आयु वाली बात हो गई। आपके फॉर्म नौ जनवरी से शुरू हो जाएंगे, सात फरवरी तक आपके फॉर्म भरे जाएंगे। बीएड होना जरूरी है, लेकिन एक सुविधा ये है, यदि आप थ्रू आउट साठ प्रतिशत या उससे अधिक अंकों से ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन उत्तीर्ण करके आते हैं तो आपके लिए बीएड फिर डिजायर्ड में चला जाएगा, यानी कि आपको इस परीक्षा को पास कर लेने के बाद जब आपकी ज्वाइनिंग होगी उससे तीन वर्ष का आपको समय दिया जाएगा, उन तीन वर्षों में आपको अपनी बीएड पूरी करनी होगी। बातें स्पष्ट हो गई। तो मैं उम्मीद करता हूं कि DSSSB PGT के पाठ्यक्रम को लेकर कि क्या पाठ्यक्रम है, क्या पढ़ना है आपको, कौन-कौन से बिंदुओं पर विशेष ध्यान देना है, ये सारी जानकारी आपको स्पष्ट हुई होगी, सारी बातें समझ में आई होंगी। आपका सब्जेक्ट है, जो भी सब्जेक्ट आपका होगा, सब्जेक्ट आप अच्छे से तैयार कीजिए, वो उससे प्रश्न पूछे जाएंगे दो सौ, उन प्रश्नों को हल कीजिए। पार्ट वन जो है वो सभी के लिए कॉमन है, तो थोड़ा सा उसमें ये होता है कि जो प्रश्नों की जटिलता है, या प्रश्न की जो प्रकृति है वो जटिल होती है, ठीक है, तो उसमें अभ्यास अधिक से अधिक कर लेना है। अधिक से अधिक अभ्यास कर लेंगे तो आप इस परीक्षा को अवश्य ही उत्तीर्ण कर लेंगे। मैं उम्मीद करता हूं सारी बातें आपके लिए स्पष्ट हुई होंगी, ज्ञानवर्धक रही होंगी। मिलते हैं आपसे अगली किसी क्लास में। Till then bye bye, have a nice day.